हेलो फ्रेंड्स, आज हम सूट के नेक में piping lgana sikhe, वो भी शनील के सूट में। तो ये वीडियो मेरे वीवर्स की डिमांड में है। उन्होंने बोला था कि मैम इसकी स्टिचिंग भी बताएँ। तो आज मैं और शनील के सूट में piping अगर लग सकती है तो वो भी बताएँ कैसे इसमें piping लगाएंगे। तो आज मैं यही बताऊंगी कि नेक में हमने रेडीमेड piping को कैसे लगाना है, वो भी शनील के सूट में। तो ये देखिए, ये piping है और ये नेक है, एम्ब्रॉयडरी वाला नेक है हमारा, ठीक है। तो इसको हम कैसे लगाएंगे, तो ये देखिए ज़्यादा स्ट्रेचेबल नहीं है शनील, ठीक है। जो ज़्यादा ही लचकीले होते हैं उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है piping लगाने में। तो इस टाइप के आप शनील में piping लगा सकते हैं, बड़ी आसानी से लग जाती है। तो अगर हो सके तो आप piping रेब में कट करके ही लगाएं, लेकिन अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो आप रेडीमेड piping लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इस piping को छोटा-छोटा कट लगा देना है, क्योंकि ये piping जो मूव हो सके, ठीक है। तो इस तरीके से हमने छोटा-छोटा कट लगा दिए हैं ताकि ये piping आसानी से मूव हो जाए, क्योंकि रेब जो पट्टी होती है वो बड़ी आसानी से मूव हो जाती है, कहीं कहीं भी उसको मोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये कट मैंने इसीलिए लगाए हैं। अब यहाँ पे हमने piping रखनी है और मशीन के जो बूट में उसको सेट कर लेना है। piping को जो डोरी है बूट के बिल्कुल किनारे पे आनी चाहिए। तो बूट इसमें मैंने बिल्कुल भी चेंज नहीं करा है, ठीक है, मशीन का। तो इसी से देखिए मैं piping लगा के दिखा रही हूँ आपको कैसे लगानी है। तो एक बार आप फिक्स कर लेंगे ना इस piping को इस तरीके से, तो बड़ी आसानी से आपकी piping लग जाएगी। लेकिन एक बार में आपको नहीं आएगी, इसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। नहीं तो फिर आप बूट बदल के इसको लगा सकते हैं, ठीक है। मशीन का जो फुट होता है उसको मतलब बदल के, जैसे एक लेफ़्ट साइड का फुट आता है या राइट साइड का आता है, तो इस तरीके से इसको चेंज करके आप इसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए मुझे लगाते लगाते प्रैक्टिस हो गई है, इसलिए मैंने इसको फुट को चेंज नहीं करा है। तो इसी से मैं ये सिलाई लगा रही हूँ। तो ये देखिए कितनी फिनिशिंग से ये सिलाई लग रही है और पूरे नेक में ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसकी कटिंग करूँगी, कर, कर दूँगी। जितनी piping मुझे चाहिए थी उतनी मैंने कटिंग कर दी। तो ये देखिए ये हमारी piping लग चुकी है। अब इसको हम, इसमें हम पट्टी लगाएंगे जो नेक को कवर करेगी, ठीक है। तो या तो हम लाइनिंग भी इसमें लगा सकते हैं, उससे भी कवर हो जाता है, वो भी वीडियो मैंने डाली हुई है। या फिर आप उरे पट्टी कट करके इसमें लगा सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से चौरस कपड़ा ले लें पीस, ठीक है। तो इसको हमने इस तरीके से रखना है और यहाँ पे हम जैसे सिलाई से भी इसको कच्चा कर सकते हैं, लेकिन हम पिन से इसको कच्चा कर लेंगे, पिन लगा करके इसको कच्चा कर लेंगे, मतलब कपड़ा हमारा एक जगह ही टिका रहे। तो इसमें हमने बुकरम नहीं लगानी है क्योंकि स्टफ़ काफ़ी हैवी है। अगर बुकरम लगाएंगे तो और भी ज़्यादा यहाँ मोटा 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 सा हो जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बुकरम नहीं लगाई है। पिन से इसको सेट कर लिया है। अब इसकी उल्टी साइड में ये देखिए, जहाँ पे हमने वो जो piping लगाई थी ना, वो वाली सिलाई, ये देखिए इस सिलाई के ऊपर ही हमने सिलाई लगानी है, ठीक है। बिल्कुल इसके ऊपर ही सिलाई लगाएंगे, सिलाई आगे पीछे नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपकी piping फिनिशिंग से नहीं लग पाएगी और piping के ऊपर भी आपका जो धागा है वो आ जाएगा। तो जैसे हमने सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर आपने धीरे धीरे से इसी तरीके से मशीन चलानी है, जैसे मैं चला रही हूँ, बिल्कुल धीरे धीरे से चलानी है, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, ठीक है। तो अगर जल्दबाजी की तो आपको फिर से खोलना पड़ सकता है, ठीक है, सिलाई को। तो इसलिए आपने धीरे धीरे से अच्छे से सेट करते हुए इसको जहाँ पे हमारी सिलाई लगी हुई है बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर ही आपने इस सिलाई को लगाना है। तो मैंने एक बार में ही ये सिलाई अच्छे से लगा ली है, मुझे बार बार खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। तो अगर आप भी इसी तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी इसी तरीके से लगा सकते हैं, तो आप ज़रूर लगा पाएंगे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो। तो ये देखिए एक बार में ही मेरी ये piping है वो लग गई है। अभी मैं इसको दिखाती हूँ आपको कैसे ये लगी है। तो इसकी जो पिन है वो निकाल देंगे, ठीक है। तो ये देखिए कटिंग करने से पहले आप एक बार चेक ज़रूर कर लें कि आपकी piping अच्छे से लगी है कि नहीं लगी है। तो ये देखिए बड़े अच्छे से हमारी piping लग चुकी है। अब इसकी मैं कटिंग करूँगी, ठीक है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है जो हमें नहीं चाहिए उसकी हम कटिंग कर देंगे, ठीक है। तो कपड़े को अच्छे से आप देख लें, नीचे वाली साइड में आपकी जो kurti है उसका कपड़ा नहीं आना चाहिए, फिर ही आपने इसकी कटिंग करनी है। तो क्वार्टर इंच मार्जिन छोड़ते हुए बाकी सारा कपड़ा हम कटिंग कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब इसमें हमने छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं। तो कट लगाने से क्या होता है कि कपड़ा बड़े अच्छे से और फिनिशिंग से पलट जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए मैंने कट लगा दिए। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको भी थोड़ा सा शेप में हम कट कर देंगे, जैसे राउंड नेक है तो उसी शेप में हमने इसको कट करना है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने कट कर दिया। अगर चाहें तो आप इसी तरीके से मोड़ सकते हैं, ठीक है, अंदर की तरफ, क्योंकि इसके धागे वगैरह तो नहीं निकलते हैं। अगर फिर भी आप फिनिशिंग देना चाहते हैं तो इस तरीके से आपने कपड़े को फोल्ड करना है, ठीक है। ऐसे फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो इस तरीके से अगर करेंगे तो नेक में फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आ जाएगी और आप जो बुकरम लगाते हैं वो भी लगाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ऐसे करेंगे तो नेक बहुत ही अच्छे से आपका बन जाएगा।
ठीक है, इसका स्टफ़ भी बहुत अच्छा है, बुकरम लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आपने नेक में piping लगानी है और इसके स्लिट्स में भी piping लगानी है, लेकिन वो वीडियो मैंने नहीं बनाई है, उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगी। लेकिन इसकी बाजू में मैंने वीडियो piping लगाना सिखाया है इसी वीडियो में, तो आप स्किप मत करिएगा, एंड में आपको देखने को मिल जाएगा कि बाजू में आपने कैसे piping लगानी है। ठीक है, तो इस तरीके से ये देखिए, ऐसे कपड़े को फोल्ड करना है और piping लगानी है। ठीक है, तो ये देखिए कपड़ा मैंने फोल्ड कर दिया है। अब इसको मैं कच्चा नहीं करूँगी क्योंकि कच्ची सिलाई फिर से उधेड़नी पड़ेगी, तो इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो यहाँ से देखिए बैक साइड से भी काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आई है और ये देखिए piping कितनी अच्छी निकल के आई है। तो इस तरीके से आप piping को लगा, लगा सकते हैं। ठीक है, ये शनील का फैब्रिक है, वैसे कॉटन में तो लगा ही लेते हैं, लेकिन शनील के फैब्रिक में भी आप इसी तरीके से लगाएंगे। ठीक है, तो ये देखिए, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा हो गया है, लेकिन क्योंकि रेडीमेड piping थी, सीधी सीधी जो होती है, थोड़ा सा तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर चाहते हैं कि ये भी ना आए, इसमें फिनिशिंग आए, तो आप रेप पट्टी कर कट करके इसको लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए कितनी अच्छी से हमारी piping लगी है। अब हमने हमने बाजू में इसको लगाना है, तो ये देखिए एक बाजू मैंने लगा दी है, दूसरी बाजू आपको लगा करके बताती हूँ कैसे लगाना है। तो डेढ़ इंच हमने कपड़ा छोड़ा, ठीक है, बाजू के स्टार्टिंग में डेढ़ इंच कपड़ा हमने छोड़ना है। तो इसको भी हमने इसी तरीके से जो फुट है उसमें सेट कर लेना है piping को और बड़े आराम से इसको स्टिच करना है। ठीक है, इस तरीके से तो बड़ी आसानी से ये piping लग जाती है। ठीक है, स्लिट्स में बहुत अच्छे से piping लगेगी, इसमें कोई भी मतलब जो इकट्ठा हो जाता है ना कपड़ा वो नहीं होगा piping में। जैसे नेक में थोड़ा थोड़ा सा इकट्ठा हो गया था ना piping, तो इसमें ऐसे कुछ नहीं होता क्योंकि ये सीधी सीधी लगती है। ठीक है, तो इसमें कट लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप सीधी सीधी piping ऐसे लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये भी बड़ी आसानी से हमारी piping लग गई है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए, और ये बाजू में भी मैंने piping लगा दी है। देखिए कितनी फिनिशिंग से ये piping लगी है, under ground piping लगी है। ठीक है, तो इसी तरीके से दोनों बाजू हमारी बनके तैयार हो गई हैं। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना।